नागरता संशोधन कानून एवं एनारसी के विरोध में जुन्जुनु के कर्बला मैदान में 56 घंटे का शाहीन बाग धरना शुरू किया गया यह धरना सर्व लोकतांत्रिक मंच के तात्वाधान में आयोजित किया जा रहा है जिसमें महिलाएं और बच्चे शामिल हुए धरने पर बैठी महिलाएं अगले 56 घंटे तक इसे जारी रखेंगी धरने को पुरुशों की ओर से समर्थन दिया जा रहा है इस दोरान महिलाएं इबराहिम खान ने बताया कि प्रधान मंति नरेंद्र मोदी के लिए चर्ची 56 इंच के सीने की तर्ज पर यह धरना 56 घंटे तक रखने का फैसला किया गया है उन्होंने धरने को संभोधित करते हुए CAA और NRC को सविधान की मूल भावना के खिलाफ बताया है महिलाएं जो शहीद भगत सिंग अश्फाक उल्ला कलाम जैसे बेटों को जन्म देती हैं उन्हें अब घर से निकलने का वक्त आ गया है यहां से सांसत के लिए कूच किया जा सकता है जैपूर में चल रहे धरने की कमेठी के सदसे राहुल चोधरी ने कहा कि CAA सविधान की मूल भावना के खिलाफ है ममता बागुलिया ने कहा कि CAA वो NRC का देश के हर हिस्से में विरोध हो रहा है दिल्ली से आईश चाहिन सिद्धिकी ने कहा कि सरकार महिलाओं को कमजूर ना समझे महिलाएं अपने हग के लिए घर से बहार निकल सकती है जरुत पड़ी तो संसत को भी घेर सकती है उन्हें कहा कि सरकार यह कह रही है कि वैए एक इंच पीछे नहीं हटना चाहती यह दिखाती है कि हम लोग सब अपने अधिकारों को लेकर कितने सज़ग हैं और हम उनको यह बता कर रहेंगे कि जो इसी चीजें हमारे ऊपर थोपना चाह रहे हैं वो अपने इस योजन्या में कभी कामियाब नहीं हो प्रोग्राम की शुरुआत हमारी हो चुकी है और आगे किसी भी धर्म, किसी भी समाज और किसी भी किरों से संबन रखता है किसी से भी तानलोग रखता है उसको शरण दी जानी चाहिए JBD Banquets लाए है, Incredible Marriage Palace, Rajgharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World Class Catering, Centrally Air Condition, Lush Green Lawns, State-of-the-art Lightning A perfect venue for wedding, launching and parties, Rajgharana and Jyoti Garden are JBD Banquets Enterprise हैंने वाद